सेम एक छोटा बच्चा था उसका अफरन कर लिया गया पर वह किसी तरह उनके चंगुल से छूटने में काम्याब रहा वह बहुत दरा हुआ था और अपने अफरन के बारे में किसी से कुछ कहने की स्थिति में नहीं था जासूस मिहूल ने सेम से अपनी कुछ जानकारी निका और तीन संभावित अफरन करताओं की पहचान की नौकरानी में सबजी लेने बाहर गए थी पेंटर में पीछे के कमरे में पुताई कर रहा था गाडे मौलते गेट के बाहर खड़ा था पेंटर के कप्डों पर उसी रंग के धब्बे थे जिस रंग से सेम ने चित्र याका